Hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। So guys, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं current feelings and thinking of your person about you. क्या है करंट फीलिंग्स एंड, uh, आपके पर्सन की thinking आपके लिए इस टाइम करंटली वो कैसा सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं, प्लस उनका नेक्स्ट मूव क्या होगा आपको लेकर, क्या लेंगे वो NEXT ACTION आपकी तरफ, वो भी हम देखेंगे। रीडिंग कलेक्टिव है, जनरल है, for all signs, for all genders. जो लोग चैनल पे न्यू हैं, don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell. Personal readings के लिए आप लोग मेरे ईमेल पे या फिर Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सब डिटेल्स मेंशन है, please check it out and मुझे Instagram पे ज़रूर फॉलो करिएगा, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let's start the reading. अपने पर्सन पे फोकस करिए जिनके लिए आप इस रीडिंग को देख रहे हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करिए ताकि रीडिंग्स की एनर्जीज आपसे एक्सचेंज हो सकें। एक Timeless reading है, सो जब भी आप देखेंगे आपसे रेजोनेट ज़रूर करेगा, बट जितना रेजोनेट ईजिली करता है उतना रखिएगा। ज़बरदस्ती आपने किसी भी चीज़ को अपने फिक्स करने की कोशिश नहीं करनी। So let's start the reading. देखते हैं current feelings and thinking of your person, कैसी फीलिंग्स हैं और कैसा सोच रहे हैं आपके पर्सन आपको लेकर currently. So let's see. So first we have insatiable, unquenchable and wanting more. इस पर्सन का star sign guys Cancer, Pisces, Scorpio हो सकता है। Let's see more current feelings. Okay, sold, moving, physical location change. इस टाइम आपका लॉन्ग डिस्टेंस मुझे दिख रहा है, या फिर फिजिकल डिस्टेंस है आप लोगों का। Okay, we have racing, running and avoiding. Definitely guys ये इंसान वो है जो आप लोगों से भागा है। इस पर्सन ने आपको अवॉइड किया है बिकॉज, uh, आई थिंक, uh, ये पर्सन बिल्कुल भी आपसे सेटिस्फाई नहीं हो रहे थे। इनको ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए था। लाइक एक इंसान होता है ना जिसको कोई इंसान मिल जाता है उसको सेटिस्फेक्शन नहीं होती, उसे हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छे की जो है वो तलाश होती है। ये पर्सन ऐसा था, दैट्स वाई हो सकता है इन्होंने अपने आप को, अपनी लोकेशन को भी चेंज कर लिया। ये पर्सन ने फिजिकली कहीं ना कहीं मूवमेंट किया है, या तो इसने अपना घर चेंज किया है, ऐसी एनर्जी दिख रही है। लेकिन ये इंसान ऐसा है जो आपसे भागा है, इसने आपको अवॉइड किया है क्योंकि आप इस पर्सन को सेटिस्फाई नहीं कर सकते थे। ठीक है, ये पर्सन को ऐसा लग रहा है जैसे आप के साथ सुकून नहीं मिल रहा था, क्योंकि कुछ लोगों की नेचर ही ऐसी होती है, वो इनसेटिएबल होते हैं बाय नेचर ही, कि वो किसी भी चीज़ से जो है वो खुश नहीं होते, किसी भी चीज़ से जो है वो बिल्कुल भी राज़ी नहीं होते, चाहे उनको फिर कुछ भी मिल जाए। We have lock box, lock box, it's a closed in, trapped and frustrated. But right now ये पर्सन जो है आप पे स्टक हो चुके हैं आपको छोड़ने के बाद। We have interlude, post timing factor. I think past में आप लोगों के मिलने का टाइम ही नहीं था, टाइमिंग आप लोगों के फेवर में नहीं थी, दैट्स वाई ये पर्सन आपको छोड़ के चले गया।
ठीक है, या तो आप लोगों ने हो सकता है मूवमेंट कहीं की है, चेंज किया फिजिकली अपनी लोकेशन को, या फिर इस इंसान ने चेंज किया अपनी फिजिकल लोकेशन को। बट ये पर्सन वो है जो कि आप लोगों से भागा है बिकॉज पास्ट में आप लोगों का एक टाइमिंग नहीं था, डिवाइन टाइमिंग नहीं था, आप लोगों की किस्मत में नहीं था तब एक दूसरे के साथ रहना। बट छोड़ने के बाद आपको गाइस ये पर्सन जो है आप लोगों के ऊपर जो है वो स्टक हो चुका है। एंड राइट नाउ इनको काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो रही है कि इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा के पीछे जो ये पर्सन भागा है, इसने ना तो इसके पास आप रहे हो ना ही इसे पर्सन को कुछ और मिला है। ठीक है, ज़्यादा की पीछे पीछे इस पर्सन ने आपको भी छोड़ दिया जो इस पर्सन के पास मौजूद था। We have lost, ghosted, block, cut off. Yes, आप दोनों के दरमियान इस टाइम हो सकता है ब्लॉक सिचुएशन चल रही है। कुछ लोगों की तरफ से इस पर्सन ने बेसिकली आप लोगों को विदाउट एनी क्लोजर दिए, कोई बात किए बिना आप लोगों को गोस्ट कर दिया, आपसे कनेक्शन ख़त्म कर दिया और आपसे भाग गया और आपको समझ नहीं आई कि इस इंसान ने क्या कर दिया है। ठीक है, बट राइट नाउ ऐसा लग रहा है कि ये आप लोगों पे इस पर्सन की जो लाइफ है वो पॉज हो चुकी है। लाइक ये पर्सन इस टाइम स्टक सिचुएशन में गुजर रहा है, ट्रैप्ड है। आप लोगों के अंदर ये पर्सन की जो एनर्जी है वो ट्रैप मुझे दिख रही है, आगे नहीं बढ़ पा रहे अपनी लाइफ में, और ये सिचुएशन इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट कर रही है। We have intervention, rescue other involve. कुछ लोगों की तरफ से हो सकता है दूसरे लोगों की इन्वॉल्वमेंट थी जिसकी वजह से इस इंसान ने आपको छोड़ दिया, दूसरों के पीछे भागा ना ये इंसान और आपको छोड़ दिया, क्योंकि इसको उस टाइम दूसरे लोग ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे थे, जो भी इनका जेंडर है उससे अपोजिट इस लो-, इस पर्सन को ज़-, लोग अट्रैक्ट कर रहे थे। बट राइट नाउ ये पर्सन चाहते हैं कि आप लोग आओ और इस पर्सन को रेस्क्यू करो। लाइक ये जिस भी सिचुएशन में है, फ्रस्ट्रेटेड सिचुएशन में है, इनको आप इस मुश्किल से निकालो और आप एक दूसरे के साथ कनेक्शन में आओ। ये पर्सन आप पे स्टक हो चुका है। एक होता है ना जैसे लॉक लगा देना किसी इंसान के ऊपर, लाइक स्टक हो जाना, उससे आगे मूव ना कर पाना या उसके अलावा किसी से आगे अपनी लाइफ में कंटिन्यू ना कर पाना, ये वो एनर्जी मुझे दिख रही है। इस टाइम ये पर्सन टोटली जो है वो किसी ऐसी सिचुएशन में लाइक ट्रैप्ड हो चुके हैं कि ये चाहते हैं कि आप आओ और इनको इस सब सिचुएशन से निकालो, बिकॉज उनको पता है कि इन्होंने तो आप लोगों से राज़ी नहीं हुए और आप लोगों को छोड़ दिया है। बट अभी आप खुद ही कुछ ऐसा कर सकते हो कि ये इंसान को इस सब सिचुएशन से निकाल सकते हो और आपकी लाइफ में ये इंसान वापस आ सकता है। But timing was wrong at that time, but right now शायद टाइमिंग आ चुकी है जिसकी वजह से ये पर्सन आपको अवॉइड नहीं कर पा रहे जो पास्ट में अवॉइड करते रहे हैं। And we have triggers, name, car, places. कुछ लोग हो सकता है उनको ये चीज़ें ट्रिगर की हैं, शायद ये पर्सन और आपके दरमियान कुछ डिफरेंसेस थे जिसकी वजह से इस इंसान ने आपको छोड़ के किसी और के पीछे भागते रहे। मुझे लगता है ये इंसान ना किसी ऐसा लाइक मेंटल स्टेट में था कि इस इंसान को उस वक्त मटेरियलिस्टिक चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही थी, दैट्स वाई इसने आपको छोड़ा, आपसे सेटिस्फाई नहीं हुए और ज़्यादा से ज़्यादा की चाह ये पर्सन करता रहा, उसके पीछे भागता रहा। तो अब सिचुएशन ऐसी आ गई है ना तो इसको वो मिला है ना आप रहे हो इसके पास।
ठीक है, तो ये कुछ ऐसी मुझे एनर्जी दिख रही है। इस पर्सन को फेमस होने का शौक हो सकता था, ठीक है, पास्ट में था, बट अभी कुछ भी नहीं बाकी इस पर्सन के पास रहा। ऐसा लग रहा है इस इंसान ने सब कुछ खो दिया है। कुछ लोगों की तरफ से हो सकता है इस इंसान ने कहीं अब मूव किया था, अपना you know new home लिया था, न्यू हाउस लिया था, बट अभी शायद हो सकता है इन्होंने वो भी सोल्ड कर दिया और अब इस पर्सन के पास कुछ भी नहीं रहा, क्योंकि जिनके साथ इनका कनेक्शन रहा है शायद हो सकता है इस इंसान के पीछे वो थे, इस पर्सन के नेम के पीछे, इस पर्सन के घर के पीछे, इसकी सारी प्रॉपर्टी हो सकता है इसने किसी को दे दी है उसी चक्करों में, अफेयर्स के चक्कर में। यही मुझे एनर्जी यहाँ पे आ रही है। बट वी हैव लॉकडाउन. कुछ लोग हो सकता है इस पर्सन को लॉकडाउन में मिल रही हो, बट राइट नाउ ये पर्सन बहुत ज़्यादा मेंटली जो है वो टेंशन में दिख रहे हैं। इनको समझ नहीं आ रही है क्या करें, क्योंकि इस टाइम इस पर्सन की लाइफ में बहुत ज़्यादा बैड टाइमिंग चल रही है। क्यों चल रही है? क्योंकि इस इंसान ने आपके साथ कुछ भी अच्छा नहीं किया, उस वजह से ये एनर्जी आ रही है यहाँ पे। तो ये अब आपके पास वापस आना नहीं आना चाहते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि आप आओ और इनको रेस्क्यू करो इस डिफ़िकल्ट सिचुएशन से, क्योंकि ये पर्सन तो खुद आने से रहा आप लोगों के पास, तो इसलिए ये चाहते हैं आप आओ और इस पर्सन को इस डिफ़िकल्ट सिचुएशन से रेस्क्यू करो ताकि आपका फाइनली जो है वो कनेक्शन आगे मूव कर पाए। यस, क्योंकि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है इस time. Now let's see from the tarot क्या है करंट फीलिंग्स एंड थिंकिंग आप लोगों के पर्सन की आप लोगों को लेकर। Current feeling and thinking, last पर मैं नेक्स्ट मूव देखूंगी और आपके लिए गाइडेंस भी देखूंगी। So we have six of cups. ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा गाइस याद कर रहे हैं और ये आपसे मिलना चाहते हैं। ये पर्सन सोच रहे हैं आपसे रिकॉन्सिलिएशन का, बिकॉज आपके साथ जो भी इन्होंने टाइम स्पेंड किया है इनको वो बहुत ज़्यादा याद आ रहा है। ये माजी की यादों में बहुत ज़्यादा है ये पर्सन, और ये चाह रहे हैं कि दोबारा से सबसे चीज़ें जो हैं आपके और इनके दरमियान ठीक हो जाएँ। विद एस ऑफ कप्स ये न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि पास्ट की जो मेमोरीज़ हैं ना, ये उस पर्सन को दोबारा से रिक्रिएट करनी है आप लोगों के साथ। तो कहीं ना कहीं ये आप लोगों के साथ एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन महसूस कर पा रहे हैं और सोच रहे हैं कि ये आपकी तरफ दोबारा से एक नया प्रपोजल लेकर आएँ, क्योंकि ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा चाहते हैं और जितना आपसे दूर हैं, जितना ज़्यादा इस पर्सन का आपसे ब्रेकअप का टाइम गुजरता जा रहा है, इस पर्सन को आपकी याद आती जा रही है और ये चाह रहे हैं कि आपके इस कनेक्शन में न्यू बिगनिंग की जाए। नंबर सिक्स है नंबर वन काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। It's a strong Cancer Pisces Scorpio energy. ये आपको प्रपोजल देना चाहते हैं दोबारा से रिलेशनशिप का, दोबारा से कमिटमेंट का, क्योंकि ये आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं गाइस। ये पर्सन आपको बच्चों की तरह चाहता है, ऐसी एनर्जी दिख रही है। We have the chariot, it's a strong Cancer energy. Number seven भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं, ये चाहते हैं आपकी तरफ मूवमेंट लें ताकि आपका रीयूनियन हो सके, आपका रिकॉन्सिलिएशन हो सके और आप दोनों के दरमियान जो है वो लव दोबारा से स्टार्ट हो सके।
ट्रैवल इन्वॉल्व है यहाँ पे आप लोगों के दरमियान। यस, तो ये पर्सन इस टाइम ऐसे लग रहा है जैसे डिसाइड कर चुके हैं, ये चाहते हैं कि बस आपकी तरफ आएँ, क्योंकि ये टेंशन बहुत ज़्यादा इनकी बढ़ती जा रही है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से ये पर्सन बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होते जा रहे हैं और ये उस सिचुएशन से निकलना चाहते हैं। विद द फूल ये एक्शन लेंगे गाइस, बट ये रिस्क लेना चाहते हैं। ये पर्सन रिस्क लेगा आप लोगों की तरफ आने का, क्योंकि जब तक ये रिस्क नहीं लेंगे, इनको पता है लीप ऑफ फेथ रख के इनको रिस्क लेना पड़ेगा, तभी ये आपकी तरफ आ पाएंगे और आपका इस कनेक्शन का दोबारा से Reconciliation हो पाएगा। यस, बिकॉज आई फील कुछ लोगों के पर्सन को ये लग रहा है कि जैसे इस इंसान को कि आप तो नहीं अब आने वाले इनके पास, इनको खुद ही कोई ना कोई रिस्क लेना पड़ेगा। अगर इनको पता है कि इन्होंने आपके पास आना है, आपसे Reconciliation करना है या आपको अपनी लाइफ में वापस चाहते हैं, क्योंकि ये पर्सन लाइफ में आपको वापस चाहता है और ये आपसे सेकंड चांस भी चाहते हैं कि आप इनको एक दूसरा मौका दो ताकि आपके दरमियान और इनके दरमियान जो है दोबारा से लव क्रिएट हो सके और एक अच्छा कनेक्शन जो है वो आपके दरमियान बन सके। बिकॉज बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस दिख रहे हैं कि ये आपको प्रपोजल देना चाहते हैं। मैरिज का हो सकता है, इंगेजमेंट का प्रपोजल हो सकता है, बट ये देना चाहते हैं। And we have nine of sword. बहुत ज़्यादा टेंशन, बहुत ज़्यादा एनजाइटी में है ये पर्सन और इस एनजाइटी से ये बाहर निकलना चाहते हैं और उसी वजह से ये पर्सन, ये स्ट्रेस जो है, ये एनजाइटी जो है, ये टेंशन जो है, इस पर्सन को आपकी तरफ रिस्क लेने में, आपकी तरफ मोमेंट लेने में जो है वो बहुत ज़्यादा लाइक एक इस पर्सन को ना कन्विंस कर रही है। इसी टेंशन से रिलीज़ करने के लिए ना ये इंसान आपकी तरफ एक्शन लेगा, क्योंकि उनको क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा है आप लोगों की कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपसे लव चाहते हैं ये पर्सन। पास्ट में तो डेफिनेटली ये बिल्कुल भी आपसे सेटिस्फाई नहीं रहे, ठीक है, लेकिन इनके पास अभी भी कुछ नहीं है। This person is totally empty, बिल्कुल खाली है ये पर्सन। नंबर सेवन इंपॉर्टेंट है, नंबर नाइन इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। Gemini, Libra, Aquarius is very strong. आप दोनों air sign and water sign का कपल भी हो सकते हो, ठीक है। कुछ लोगों की तरफ से इस पर्सन की एज मुझे ट्वेंटी प्लस दिख रही है, twenty six, twenty seven, twenty nine, ये एज भी हो सकती है और डेट ऑफ बर्थ भी हो सकती है। We have ten of pentacles. Yes, ये पर्सन आपसे फैमिली बनाना चाहते हैं आपके साथ। यस, ये इस पर्सन का ख्वाब है, क्योंकि ये पर्सन ड्रीम करते हैं आप लोगों को लेकर कि किसी तरह से आप दोनों के दरमियान प्यार जो है वो दोबारा से उसी तरह से बने जो पास्ट में कभी आप लोग इस पर्सन से करते थे। ये वैसा ही प्यार आपसे चाहते हैं और आपको करना भी चाहते हैं, क्योंकि अब ये इंसान जो है ना आपसे सेटिस्फाई होगा, चाहे पास्ट में सेटिस्फाई नहीं हुआ, ठीक है, इस पर्सन को सुकून नहीं आपसे मिल रहा था क्योंकि इसकी नेचर ऐसी थी, बट अभी विद टाइम इस पर्सन को सारी चीज़ें समझ आ रही हैं और ये अब आपसे सेटिस्फाई होगा। अब इस इंसान को आप ही चाहिए हो बस।
अब इसको ज़्यादा की इच्छा नहीं है, ज़्यादा की विश नहीं है अब इस पर्सन को रही। दैट्स वाई आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं और बहुत ही हैप्पीली ये पर्सन आपके साथ अपनी लाइफ को स्पेंड करना चाहता है with the ten of pentacles. Yes, and we have knight of cups. ये आपकी तरफ ऑफर लेकर आ रहे हैं फैमिली बनाने की guys. Definitely there is a lot of emotions with the knight of cups. ये आपकी तरफ रोमांटिक ऑफर लेकर आना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप इस पर्सन के इस लव की ऑफ़र को, इस रोमांटिक ऑफर को एक्सेप्ट करो ताकि आपकी जो है फैमिली आगे फाइनली बन सके। एंड मुझे लग रहा है कुछ लोग, हो सकता है ये इनकी फैमिली भी एग्री कर चुकी है आपके साथ शादी के लिए, इस रिश्ते के लिए। अगर नहीं हुई तो ये पर्सन अपनी फैमिली को डेफिनेटली मना लेंगे, बट ये आना चाहते हैं आपके साथ, अपना रोमांटिक टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और अपनी लाइफ को आपके साथ ही स्पेंड करना चाहते हैं। This person really wanna grow old with you. Yes, ये रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं और ये पर्सन अपने हार्ट को फॉलो करते हुए, अपने दिल की सुनते हुए ये इंसान आपकी तरफ आ रहा है गाइस, और आएगा आप भी। मैं टाइमिंग देखूंगी कि नेक्स्ट मूव में कितना टाइम लगेगा, लेकिन ये पर्सन अपने दिल को फॉलो करते हुए आपकी तरफ आ रहे हैं और मुझे लग रहा है ये पर्सन अब आपके साथ लॉयल्टी और ऑनेस्टी के साथ रहेगा। ठीक है, चलें पहले NEXT ACTION देख लेते हैं, देन, uh, मैं देखूंगी आपके लिए गाइडेंस क्या है। लेट्स सी कब तक एक्शन लेंगे ये person. We have knight of pentacles. ये पर्सन प्लान तो गाइस कर रहा है, देखो स्लो एंड स्टडी एनर्जी है यहाँ पे। काफ़ी टाइम से हो सकता है प्लान कर रहे हैं लेकिन एग्जीक्यूशन बाकी रह गई है, क्योंकि एक स्टेबल ऑफर के साथ आना है, एक स्टेबल कमिटमेंट के साथ आना है। दैट्स वाई द मून. इस पर्सन को अभी भी कन्फ्यूजन है कहीं ना कहीं, ठीक है, दैट्स वाई यहाँ पे टाइम लग रहा है, बिकॉज इनको ना क्लैरिटी नहीं है कि आप लोग क्या आगे से रिएक्ट करोगे या आप कितना इस पर्सन पे ट्रस्ट कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, क्योंकि विद द मून ये पर्सन ने कुछ ना कुछ ऑब्वियसली आपको हो सकता है कुछ लोगों को चीट किया है, कुछ लोगों की तरफ से इस पर्सन ने आपके ट्रस्ट वर्दी इशूज़ रहे हैं आपके साथ, ठीक है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं इस पर्सन के माइंड में अभी भी कंफ्यूज कर रही हैं इस पर्सन को, और ये पर्सन अपनी इंट्यूशन सुनते तो बहुत ज़्यादा हैं लेकिन इनको मूड स्विंग्स भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। समटाइम्स ये पर्सन चाहते हैं कि जल्दी से आपकी तरफ आ जाएं, लेकिन ये चीज़ें इनको कंफ्यूज कर रही हैं कि आप इस पर्सन पे ट्रस्ट कर पाओगे दोबारा, क्या आप समझोगे ये पर्सन ट्रस्ट के लायक है। तो ये चीज़ें इस पर्सन को टाइमिंग में एक्शन लेने में डिले कर रही हैं, ठीक है। अदरवाइज नंबर नाइन डबल नाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। Cancer is Cancer and Pisces, Scorpio is very strong, but Cancer Pisces is very very strong. Taurus Virgo Capricorn की एनर्जी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है। नंबर एटीन भी इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के लिए। एज की बात करूँ तो गाइस ट्वेंटी प्लस या थर्टी प्लस मुझे एज यहाँ पे आ रही है। नंबर टेन एंड नंबर वन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इलेवन नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डबल वन मास्टर नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। तो एक्शन यहाँ पे इस पर्सन को टाइम लगेगा एक्शन लेने में। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे नाइन वीक्स लग सकते हैं और कुछ लोगों के लिए नाइन मंथ्स भी लग सकते हैं। अब आप कहेंगे इतना टाइम तो भाई दिख रहा है, इतना टाइम तो मैंने तो आपको वही बताना है।
ठीक है। लेकिन ये पर्सन जो है ना अपनी इंट्यूशन को सुन रहे हैं कि इनको क्या करना है, किस तरह से ये आपका जो ट्रस्ट है वो गेन कर सकते हैं, किस तरह से जो है ये पर्सन आपकी तरफ एक्शन ले सकते हैं, वो एग्जीक्यूशन रह गई है। बिकॉज ये पर्सन आना चाहते हैं, वो चाहते हैं इनको प्रॉफिट हो इस कनेक्शन में। लेट्स सी आपके लिए गाइडेंस क्या है, आपको क्या करने की ज़रूरत है। Okay, it's a Cancer and Scorpio energy. It's time to release negativity. अगर आपके माइंड में किसी भी तरह की कोई नेगेटिविटी है या आप नेगेटिव सोचते हो, कुछ भी बुरा सोचते हो, तो आपको उस चीज़ को रिलीज़ करने की ज़रूरत है। बुरा सोचना या नेगेटिव सोचना बंद कर दें और पॉजिटिव सोचें। Take time to breathe out. आप लोगों को रिलैक्स रहने की ज़रूरत है। मेडिटेशन करें, ठीक है, और रिलैक्स रहें। Breathe in and breathe out करिए, ठीक है, तभी आप लोग जो है ना ज़रा थोड़ा सा बॉडी आपकी रिलैक्स होगी और आपका माइंड भी रिलैक्स होगा। लेकिन आप नेगेटिविटी से बाहर आओ guys. We have Pisces, meditate and contemplate. मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ यहाँ पे कि आप मेडिटेशन करो, कॉन्टेम्पलेट करो, ठीक है। आप सोचो, कुछ भी करने से पहले सोचो, आपको सोचने की बहुत ज़्यादा यहाँ पे ज़रूरत है, लेकिन नेगेटिव नहीं सोचना, पॉजिटिव सोचना है, ठीक है। और अपने आप को बैलेंस करो, रिलैक्स करो, वो चीज़ करो जो आपको रिलैक्स करती है, वो प्रैक्टिस करो, एक्सरसाइज करो रिलैक्सेशन की। So this is your reading, I hope this will resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye.